नमस्कार दोस्तों आप सभी का गिता कुकिंग वल में स्वागते आजम बनाने वाले चुटकियों में दूद वाले यानि गुल के शंकर पाड़ा रिजल्टों देख रहे हैं कितना खस्ता भी और करारा भी मुह में जाते पूरे गुल जाते यहाँ पर मैंने एक सिक्रेट त की क्रे ECONS तरीकाएं आप देख लोगे तो आपके जो शंकर पाड़े ऐकदम हमारे जैसे क्छस्ते बनेगे तो अभी दिवाली भी आ रहे है तो दिवाली में तो बनता यह न तो जिन लोगों को नहीं आते हो को शंकरबाड़े तो प्लीज आपने ये वीडियो देखना है और वीडियो हमारा कैसे लगा तो प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताना है और चैनल पर नहीं होगे तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करना ना भूले चलो फिर बाते कम करते हैए रेसीपी बनाने स्टर्ट करते हैं थो यहाँ पर mrl लेना है इसे शक्र पाड़ा बहुआदी खस्ता बनता है अभी जीज नाप से एक कट्ठूरि से में एक गख दूद ले ना है अब उस कट्टोर इसके नाप से हमने गी लेना है है रहे इदम सिंपल सा नाप अभी यहाँ पर हमने गैस पर बरतन रख लिया है अभी इससे में अच्छी तशे गरम कर लेना है हादों से एक बात का ध्यान देने हैं हाप पर हमने चासनी और नहीं करना है सिर्फ जो तीनों हमने डाली ती गुड़ और दूद और गी वह अच्छी तशे मिल जाए अभी आप देख सकते हैं इसे कड़क उबाल आ गया है पाने को पॉफेक्ट अभी ग्यास बंद कर दे तो इसे थंड़ा होने को रख देती सिर्फ गुन-गुना करना है जादा भी थंड़ा करना नह और में पॉफ Gena किगो पुम्या पिच्छी की थंड़ा हो चैएं कि गुद्गुना अब इसके उपर हमण डाल देते हैं सारही अध्reibenुदूस अभी अभी कभी कबद क्या हो जाता है पानी जादा हो जाता है तो आपने डरना नहीं है तो क्या करना मैदा डाल देना है कम प इतना सॉप आटा अमें नहीं चाहिए थोड़ा हाची यानिकि थोड़ा हलका सा और कड़क तो थोड़ा मैदा में और डाल देती हूं इतना सॉप्ट हो चुका है इतना सॉप्ट हमें आटा नहीं चाहिए तो और थोड़ा मैं मैदा ले लेती हूँ यानि मुझे यहां पर आधा कप जितना मैंने मैदा लिया है और इसे अच्छी तसे डोग बना लेना है हाँ दोसो आज की रिस्वे आपको कैसी लगती तो प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताना है अभी दिवाली भी आ रही तो दिवाली में तो शक्कर पाड़े चाहिए पर जब हम शंकर बनाते तो हमारे कड़क बन जाते है और पी जाता है बहुत सारी दिक्कत होते खाने में करें तो मज़ा आती है पर बनाना नहीं आता खस्ते भी बनते नहीं तो एक बार मेरे तरह के से आप भर पे बना के दो को दोस्तों सहीं कि अच्छा रिजल्ट आए गा एसे लगेगा ही नहीं कि आपने घर पर ऐसे भार से लाए बहुत ही नान खटाएंगे जैसे खस्ते ब जादा टाइड भी नेचे इंदम पॉफेट हो गया अभी इसे सैट वगेरा नहीं करना इसे तुरंथ बेलना है यदे आप इसे सैट करने जाओगे जो हमने घी डाला वह जम जाएगा वह बेलने में बहुत यह में प्राब्लम होगी तो जैसे हमने आटा गुना है वैसे हमें इसे बेल के करना है अभी आप अब हमने चौपर पर ले लिया है अभी से पीन में डिवाइट कर लेते हूं यह सॉरी चार में चुटे-चुटे पाट अभी से साइट कर लेना है और एक लुई ले लेते और इसे हातों से अच्छी तासे घोल जीसा सेब दे देते हूं शवादी दीवादी धी Ugly special है जैसे हलवाई लो के से बनाते हैं, यहीं एक खाली समय उद्धा ऊच्छा भी होता है, तो तो बनाया जाए है। खाने में भी बहुत ही टेस्टी है तो इसे थोड़ा हम बेल लेती हूं अब यहाँ पर हमने अच्छी तशे बेल लिया है हाँ दोस्ते इसे थोड़ा में मोटा बेलना है इस तरीके से ज्यादा पतला नहीं बेलना है जिसे हम फ्राइ करेंगे तो यह डबल हो जाते है फूल करोगे जैसे जैसे आप इसे बेलते हैं वेशे थंड़ा होते जाएगा क्योंकि घी जम जाता है न अभी आपको लगता होगा बहुत ही पतला डो बना दिया है अभी के से करें नई दोस्तो सिछे इसे कपड़े पर रखे गे तो फिन ड्राय हो जाएगा अभी से इसे कट कर कर लिए हैं अभी से कपड़े पर रख लेते देखो जैसे मेंने क्या पुरा ड्राय हो चुका वह इसली यह निकल जा रहा है इस तर के हाथों से ही अभी से एक नेपकिन में हम रख लेते की चन टाबल पर अभी यहां पर हमने ऑईल गरम कर लिया वह चेक भी कर लिया हां दोस स्टेज पर हमें थोड़ा गैस फास करना है और जब हमारे जो शंकरपाड़ी उपर आ जाते तब उस स्टेज पर हमें गैस की फ्लें धिमी करने यह इसका सिक्रेट तरीका है दोस्तों अभी इससे तुरन डाला तो इससे टच नहीं करना है थोड़े टाइम के बाद इससे यह अपने आप उपर आ जाएगे और खिल खिले बन जाएगे देख सकते हो रिजल्ट आपके सामने है अब यहाँ पर आप देख सकते हो सारे शंकरपाड़े उपर आ चुके इससे सामझ में आता है कि हमारे जो शंकरपाड़े कितने खस्ते बन रहे है अभी इस स्टेज प इस अपने नोट करना है और रेसीप हमको हमारी एक कैसी लगी तो हमें बताना है कमेंट करके अब यहां पर देख से तो एक जीसे हमारा गोल्डन कलर आचुका है रिजल्ट आपके सामने है बबलस भी पहले से बहुत कम हो चुकी है और यहाँ पे मैंने गैस की प्लेम दिमी रख लेती और इसे दिमी आके हमें इसे अच्छी दसे फ्राय किया है पांच मिनी तक रिजल्ट आपके सामने ओईल थोड़ा भी पियेगा निजबात कि मैं आपको गैरेक्टे भी तो इस दिवाली में आपने बनाना है और कैसे बने तो हमें बताना है तो इस तरके सारे शंकर पाड़े में इसे फ्राय कर लेते हैं तो देखा ना दूसर हमने कैसे बना दिया नए स्वात के साथ गुड़ वाले शंकर पाले इसमें में दूद का फ्लेवर दिया हुआ है मैं आपको एक लेके बता देती हूँ, देख सकते हो, ओईल थोड़ा भी नहीं है, और तोड़के भी बता देती हूँ, यानि कितना खसता है, मुझ में जाती है, पुरी गूल जाती है, इदम चुटकियों में बना लिया हुआ है, रिजर्ट आपके सामने, जैसे नांग खट कितने हुआ है, यानि के अुरी खुटकियों में प्यूब, क्व걸 जहें चार देती है, वोटा झाल हो, उुटकियों में अजल वेड़ में जाते हैं, ऑल फट दोड़ों मैं यानिहिए हैं अईया है, इद एन्ने कितनेlaraई येय